सुनाए आइसी एसी बोर्ड ने विशन चंदर जी की एक कहानी को syllabus से ही निकाल दिया, class 10 के syllabus से निकाल दिया, ये कहके ये बच्चों के लायक नहीं है, बच्चे से समझ नहीं पाएंगे and all that, और ये भी सुनाए कि असली वजा है कि हमारे कुछ सियासदान, हमारे कुछ politicians नेत उन्हें इस कहानी से थोड़ा डर लग रहा है, क्या है इस कहानी में, जिससे उन्हें इतना डर लग रहा है, ये तो तब पता चलेगा, जब कहानी पढ़ी जाएगी, syllabus से तो निकल गई है, अब पढ़ने में और भी जाद हमजाएगा, जामुन का पेड, कृष्ण चंदर 1961 में उसे पद्म भूशन से नवाजा गया था, कहानी कुछ ऐसी है, रात को बड़े जोर का अंधर चला, सेक्रेटेरियट के लौन में जामुन का एक पेड गिर पड़ा, सुबा जब माली ने देखा, तो उसे मालूम हुआ के पेड के नीचे का आदमी दपा पड़ा है, मा जमा इखटा हो गया, बिचारा जामुन का पेड कितना फलदार था, एक क्लाग बोला, इसकी जामुन कितनी रसीली होती थी, दूसरा क्लाग बोला, मैं फलों के मौसम में जोली भर के ले जाता था, मेरे बच्चे इसकी जामुने कितनी खुशी से खाते थे, तीसरे क्लाग जिन्दा है के मर गया एक चप्रासी ने पूछा मर गया होगा इतना भारी तना जिसकी पीट पर गिरे वो बच कैसे सकता है दूसरा चप्रासी बोला नहीं मैं जिन्दा हूँ दबेवे आदमी ने बमुश्किल कराते हुए कहा जिन्दा है एक क्लोक में हैरत से कहा पेड को बहुत भारी और वजनी है क्या मुश्किल है माली बोला अगर सुप्रेटेंडेंडेंट साब हुकुम दे तो अभी 15-20 माली चप्रासी और क्लाक जोर लगा के पेड के नीचे दबे आदमी को निकाल सकते हैं माली ठीक कहता है बहुत से क्लाक एक साथ बोले लगाओ जोर हम तयार है एकदम बहुत से लोग पेड को काटने पर तयार हो गए ठेरो सुप्रेटेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडे रहें इसी में आधा दिन गुजर गया दोपहर को खाने पर दबे हुए आदमी के इर्द गिर्द बहुत भीड़ हो गई थी लोग तरह तरह की बाते कर रहे थे कुछ मंचले क्लाकों ने मामले को अपने हाथ मिलेना चाहा वो हुकूमत के फैसले का इंतजार कि ये बगएर प पेड करशी विभाग के तहता आता है इसलिए मैं इस फाइल को अरजेंट मार्क कर की क्रिशी विभाग को भेज रहा हूं वहां से जवाब आते ही इसको नटवा दिया जाएगा दूसरे दिन क्रिशी विभाग से जवाब आया कि पेड हटाने की जिम्मदारी तो वानिज्य विभाग की ही बनती है ये जवाब पढ़कर वानिज्य विभाग को घुस्सा आ गया उन्होंने फॉरन लिखा कि पेडों को हटवाने या ना हटवाने की जिम्मेदारी क्रिशी विभाग की है वानिजे विभाग का इस मामले से कोई ताल्लक नहीं है दूसरे धिन भी फाहिल चलती रही शाम को जवाब आ गया हम इस मामले को हॉटी कल्चर विभाग के सुपूर्ट कर रहे है क्योंकि ये एक फलदार पेड का मामला है और क्रिशी विभाग सिर्फ अनाज और खेती वाड़ी के मामलों में फैसला करने का हक रखता है जामुन का पेड एक फलदार पेड है इसलिए पेड हॉटी कल्चर विभाग के अधिकार शेत्र में आता है रात को माली ने दबे हुए आदमी को दाल भाद खिलाया हाला के लॉन के चारों तरफ पुलिस का पहरा था कि कहीं लोग कानून को अपने हाथ में लेकर पेड को खुद से हटवाने की कोशिश ना करें मगर एक पुलिस कॉंस्टेबल को रहम आ गया और उसने माली को दबे हुए आदमी को खाना खिलाने की इजाज़त दे दी माली ने दबे हुए आदमी से कहा तुम्हारी फाइल चल रही है उमीद है कि कल तक फैसला हो जाएगा दबा हुए आदमी कुछ न बोला माली ने पेड के तने को गोड से देखकर कहा अच्छा है तना तुम्हारे कूले पर गिरा अगर कमर पर गिरता तो रीड की हड़ी तूच जाती दबा हुए आदमी फिर भी कुछ न बोला माली ने फिर कहा तुम्हारा यहां कोई वारिस हो तो मुझे उसका आता पता बताओ मैं उसे खबर देने की कोशिश करूँगा मैं लावारिस हूँ दबे हुए आदमी ने बड़ी मुश्किल से कहा माली अफसोस जाहिर करता हुआ वहां से हट गया तीसरे दिन हौटी कल्चर विबाग से जवाब आ गया बड़ा कड़ा जवाब लिखा गया था काफी आलोचना के साथ उससे हौटी कल्चर विबाग का सेकरेटरी साहित्तिक मिजाज का आदमी मालूम होता था प्रामुन के पेड को जिसका फल जनता बड़े चाव सिखाती है हमारा विबाग किसी भी हालत में इस फलदार पेड को काटने की इजाज़त नहीं दे सकता अब क्या किया जाए एक मंचले ने कहा अगर पेड नहीं काटा जा सकता तो इस आदमी को काट कर निकाल लिया जाए ये देखिए उस आदमी ने इशारा से बताया अगर इस आदमी को बीच में से यानि धर की जगा से काटा जाए तो आदा आदमी इधर से निकलाएगा और आदा आदमी उधर से बाहर आ जाएगा और पेड़ भी वहीं का वहीं रहेगा मगर इस तरह से तो मैं मर जाओंगा दबे हुए आदमी ने इतरास किया ये भी ठीक कहता है एक लग बुला आदमी को काटने का नायाब तरह का पेश करने वालों ने एक पुखता दलील पेश की आप जानते नहीं आज कल प्लास्टिक सर्जरी के जरिये धड़ की जगा से इस आदमी को फिर से जोड़ा जा सकता है अब फाइल को मेडिकल डिपार्टमेंट में भेज दिया गया मेडिकल डिपार्टमेंट ने फॉरण इस पर आक्शन लिया और जिस दिन फाइल मिली उसने उसी दिन विभाग के सबसे काबिल प्लास्टिक सर्जन को जाँच के लिए मौके पर भेज दिया सर्जन ने दबेवे आदमी को अच्छी तरह टटोल कर उसके सिहत देखकर खून का दबाव सांस की गती दिल और फेपड़ों की जाच करके रिपोर्ट भेज दी केस आदमी का प्लास्टिक ऑपरेशन तो हो सकता है और ऑपरेशन काम्याब भी हो जाएगा मगर आदमी मर जाएगा लेहाजा ये सुझाब भी रत कर दिया गया रात को माली ने दबे हुए आदमी के मुँ में खिजड़ी डालते हुए उससे बताया अब मामला उपर चला गया है सुना है कि सेक्रेटेरियट के सारे सेक्रेटेरियों की मीटिंग होगी उसमें तुम्हारा केस रखा जाएगा उमीद है सब काम ठीक हो जाएगा दबा हुआ आदमी एक आह भर कर आहिस्ता से बोला हमने माना के तगाफल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक माली ने अचंबे से मुँ में उंगली दबाई हैरत से बोला क्या तुम शायर हो दबे हुए आदमी ने आहिस्ता से सर हिला दिया दूसरे दिन माली ने चपरासी को बताया चपरासी ने क्लरक को और क्लरक ने है क्लरक को थोड़ी देर में सेकरेटेरियट में ये बात पहल गई कि दबा हुआ आदमी शायर है बस फिर क्या था लोग बड़ी संख्या में शायर को देखने के लिए आने लगे इसके खबर श शायर से लगाव था रुख गए कुछ शायर दबेवे आदमी को अपने घजने सुनाने लगे कई क्लरक अपने घजनों पर उनसे सला मश्वरा मांगने लगे जब ये पता चला कि दबा हुआ आदमी शायर है तो सेकरेटेरियट की सब कमिटी ने फैसला किया कि चुकि दब इस मामले में फैसला करें और इस बदनसीब शायर को इस पेड के नीचे से रिहाई दिलवाई जाए फाइल संस्कृत वबाग के अलग-अलग सेक्शन में होती हुई साहित्यक आदमी के सच्चव के पास पहुची बेचारा सच्चव उसी वक्त अपनी गाड़ी में सवार ह कर सेक्रेटेरियट पहुचा और दबेवे आदमी से इंटर्व्यू लेने लगा तुम शायर हो इसने पूछा जी हाँ दबेवे आदमी ने जवाब दिया क्या तखलुस रखते हो अवस अवस सच्चव जोर से चीखा क्या तुम वही हो जिसका मजमुआए कलाम-ए-अक्स क कि फूल हाल ही में प्रकाशित हुआ है दबेवे शायर ने इस बात पर सिरह लाया क्या तुम हमारी अकादमी के मेंबर हो सच्चिव ने पूछा नहीं हैरत है सच्चिव जोर से चीखा इतना बड़ा शायर अवस के फूल का लेखक और हमारी अकादमी का मेंबर नहीं तो फ पेड के नीचे दबा हुआ भगवान के लिए मुझे इस पेड के नीचे से निकाल लिए अभी बंदोबस्त करता हूं सचिव फॉरन बोला और फॉरन जाकर उसने अपने विभाग से रिपोर्ट पेश की दूसरे दिन सचिव भागा भागा शायर के पास आया और बोला मु बेवे आदमी ने कर रह कर का उसकी सांस बड़ी मुश्किल से चल रही थी और इसकी आँखों से मालूम होता था कि वो बहुत कष्ट में है ये हम नहीं कर सकते हैं सचिव ने कहा जो हम कर सकते थे वो हमने कर दिया बलके हम तो यहां तक कर सकते हैं कि अगर तुम मर जाओ त तो हम ये भी कर सकते हैं मैं अभी जिन्दा हूं शायर रुक रुक कर बोला मुझे जिन्दा रखो मुसीबत ये है कि सरकारी अकादमी का सचेव हाथ मलते वे बोला हमारा विभाग सिर्व संस्कृती से तालुक रखता है आपके लिए हमने वन विभाग को लिख दिया है अ चाहेगी माली बहुत खुश हुआ आढमी के सिखत जवाब दे रही थी मगर वो किसी ना किसी तरह अपनी जिंदकी के लिए लड़े जा रहा था कल तक सुबा तक किसी ना किसी तरह उसे जिन्दा रहना है दूसरे दिन जब वन्विभाग के आदमी आरा को लाड़ी लेकर पहुँचे तो उन्हें पेड काटने से रोग दिया गया मालुम हुआ कि विदेश मंत्राले से हुकम आया है कि इस पेड को ना काटा जाए वज़ा ये थी कि इस पेड को दस साल पहले पिटोनिया के प्रधान मंत्री ने सेक्रिटेरियट के लॉन में लगाया था अब ये पेड कर काटा गया तो इस बात का पूरा अंदेशा था कि पिटोनिया सरकार से हमारे संबंध हमेशा के लिए बिगड चाएंगी मगर एक आदमी की जान का सवाल है एक क्लरक खुस्से से चिलाया दूसरी तरफ दो हकूमतों के तालुकात का सवाल है दूसरे क्लरक ने पहले क्लरक को समझाया और ये भी तो समझ लो कि पिटोनिया सरकार हमारी सरकार को कितनी मदद देती है क्या हम इनकी दोस्ति के खातिर एक आदमी की जिंदेगी को भी कुर्बान नहीं कर सकते शायर को मर जाना चाहिए बिल्कुल अंडर सेक्रेटरी ये सुप्रेटेंडेंडेंट को बताया आज सुभा प्रदान मंत्री दौरे से वापस आ गए है आज चार बजे विदेश मंत्रा ले इस पेड़ की फाइल उनके सामने पेश करेगा वो जो फैसला देंगे वही सब को मनजूर होगा शाम चार बजे खुद सुप्रेटेंडेंडेंडेंड शायर की फाइल लेकर उसके पास आया सुनते हो आती है खुशी से फाइल लहराते वे चिलाया प्रदान मंत्री ने पेड़ को काटने का हुकम दे दिया है और इस मामले के सारी अंतराष्ट्री जिम्मेदारी अपने सर ले ली है कल ये पेड़ काट दिया जाएगा और तुम इस मुसीबत से छुटकारा पालोगे सुनते हो आज तुम्हारी फाइल मुकमल हो गई सुप्रेटेंडेंडन ने शायर के बाजू को हिला कर कहा मगर शायर का हाथ सर्द था ठंडा पड़ चुका था आँखों के पुतलियां बेजान थी और चीटियों के एक लंबी कतार उसके मुँ में जा रही थी उसकी जिन्दगी के फाइल मुकमल हो चुकी थी अब इस कहानी से क्या इतराज है आप खुदी समझतार है